अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to LawWits. आज हम कंटिन्यू करेंगे Contract Act 1872 को, जिसमें हमने सेक्शन 75 तक पढ़ लिया था, जिसमें सेक्शन 1 टू 75 तक सिर्फ और सिर्फ जनरल रूल्स हैं कॉन्ट्रैक्ट के, ऐसे रूल्स जो हर तरह के कॉन्ट्रैक्ट पर लाजमी एप्लीकेबल होते हैं। लेकिन इसके बाद सेक्शन 124 से स्टार्ट हो जाते हैं Contract Act में स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स, जिनमें Contract Of Indemnity भी है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी भी है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्लेज और, अ, बेलमेंट और एजेंसी भी है। लेकिन इनके बाद जो 238 के बाद के जो रिपील्ड होकर एक उनका भी अलहदा एक्ट बना दिया गया, और उसके साथ साथ जो हमने कॉन्ट्रैक्ट में 1 टू 75 तक जो भी सेक्शंस पढ़े, उसके बाद 76 टू 123 का भी उन्हें भी रिपील कर कर उन सेक्शंस को एक अलहदा से ए-, अ, एक्ट को इनैक्ट कर दिया गया, जिसका नाम था Sales of Goods Act 1930 में हुआ, तो उसका नाम भी 1930 रखा गया इनमें। और यहाँ पर जो 238 जो इसका लास्ट का सेक्शन है, उसके बाद भी जो सारे सेक्शंस थे उन्हें भी एक अलहदा से एक एक्ट बना दिया गया 1932 में, और उसका नाम रखा गया पार्टनरशिप एक्ट 1932। तो यहाँ पर जो स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, ये चैप्टर स्टार्ट हो जाता है चैप्टर 8 Contract Act 1872 में, जिसमें आज हम डिस्कस करेंगे Contract Of Indemnity, जो कि सिर्फ दो सेक्शंस पर है, 124 एंड 125। 124 में जनरली इसकी डेफिनेशन और पार्टीज़ बताई गई हैं, और 125 में बताया गया है कि उस जो एक पार्टी है इंडेमनी होल्ड, Indemnity holder, उसके क्या-क्या राइट्स होंगे, उन्हें लॉ क्या राइट्स देता है। तो starting with the contract of indemnity, indemnity लफ्ज़ के मायने हैं to make good the losses और टू कंपनसेट द लॉज, यानी कि लफ्ज़ indemnity के मायने हैं किसी भी किस्म के नुकसान की भरपाई करना, या भरपाई करने को ही सिर्फ हम indemnity कह सकते हैं। तो यहाँ पर Contract Of Indemnity उस कॉन्ट्रैक्ट को कहा जाता है जहाँ पर एक पार्टी दूसरी पार्टी से ये प्रॉमिस करे कि मुस्तकबिल में अगर आपको किसी भी किस्म का नुकसान होगा मेरी वजह से या किसी भी किस्म के किसी और के कंडक्ट की वजह से, तो मैं आपको ये भरपाई करके दूंगा। इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट को indemnity का कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। जैसे कि हमने सेक्शन 1 टू 75 तक जो भी कॉन्ट्रैक्ट की रूल्स पढ़े, जो स-, हर तरह के जनरल रूल्स थे कॉन्ट्रैक्ट के, उनमें हम प्रोमिसर और प्रोमिजी पढ़ रहे थे जस्ट। लेकिन अब जैसे कि ये स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जैसे अभी हम indemnity का कॉन्ट्रैक्ट पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर जो प्रोमिसर होता है उसको हम कहते हैं इंडेमनीफायर, जो कहता है, प्रॉमिस करता है कि मैं आपके नुकसान की भरपाई करके दूंगा। और उसके बरक्स अगेंस्ट में हम पढ़ते थे प्रोमिजी, जिससे प्रॉमिस किया जा रहा है। यहाँ पर जिससे प्रॉमिस किया जाता है उसके, उसको इंडेमनीफाई करने के लिए, उसको कंपनसेट करने के लिए, उसको कहते हैं Indemnity holder.
तो इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट को पूरे को contract of indemnity कहा जाता है, जहाँ पर जो लॉसेस होते हैं वो दो वजह हो सकती है। एक तो इंडेमनीफायर कहता है कि अगर उसकी वजह से, खुद की वजह से उसकी किसी भी किस्म के अगर आपको लॉस आए तो मैं आपको पैसे भर के दूंगा, या किसी और की वजह से, ये दो रीजंस होते हैं तो वो उसे भरपाई करके देता है। जैसे for example Mister X promises to deliver certain goods to Mister Y for rupees three thousand per month. यहाँ पर मिस्टर एक्स प्रॉमिस करते हैं कि मिस्टर वाई को मैं आप, मतलब मिस्टर वाई को कहते हैं कि मैं आपको ये गुड्स जो है वो हर महीने तीन थाउजेंड के हिसाब से भेज दिया करूँगा, ठीक है। ये तो अलहदा से कॉन्ट्रैक्ट है मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई के दरमियान कि मिस्टर एक्स प्रॉमिस कर रहे हैं यहाँ पर मिस्टर वाई को देने के लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मिस्टर जेड आ जाते हैं और वो कहते हैं कि मैं आपको अगर जो है वो कोई भी लॉस हुआ, मिस्टर एक्स ने अगर आपको डिलीवर नहीं किए गुड्स, तो मैं आपको कंपनसेट करके दूंगा, आपको कॉन्ट्रैक्ट को इंडेमनीफाई करके दूंगा। किससे कहता है वो? मिस्टर वाई को। मिस्टर जेड कहता है मिस्टर वाई को कि अगर मिस्टर एक्स जैसे कि कह रहे हैं कि वो प्रॉमिस कर रहे हैं कि मैं आपको गुड्स डिलीवर करूँगा, अगर उन्होंने नहीं किया तो मैं आपको कंपनसेट करूँगा। तो यहाँ पर जो मिस्टर जेड है वो कौन है? इंडेमनीफायर। और मिस्टर वाई कौन है? Indemnity holder, क्योंकि उन्होंने उस उन्होंने से वादा किया है कि अगर उन्होंने नहीं किया, जो कह रहे हैं कि हर महीने के हिसाब से मैं आपको डिलीवर करूँगा मिस्टर एक्स, लेकिन अगर उन्होंने नहीं किया तो मैं आपको जो है वो इंडेमनीफाई करके दूंगा। मिस्टर जेड यहाँ पर इंडेमनीफायर हो गए और मिस्टर जो वाई हैं वो यहाँ पर indemnity holder हो गए। तो इसका मतलब हमें पता चला है indemnity कॉन्ट्रैक्ट्स में दो पार्टीज़ होती हैं और जो प्रॉमिस कर रही होती हैं इंडेमनीफाई करने के लिए किसी भी लॉस को, वो इंडेमनीफायर, और जिससे प्रॉमिस किया जा रहा होता है उसे हम indemnity holder भी कहते हैं और साथ साथ उसे इंडेमनीफाइड भी कहते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं, जैसे कि हमने ये पहले भी बहुत दफ़ा जनरली पढ़ा है, हर तरह का कॉन्ट्रैक्ट दो किस्म का होता है, वो एक्सप्रेस भी हो सकता है, इम्प्लाइड भी हो सकता है। तो यहाँ पर indemnity कॉन्ट्रैक्ट में एक्सप्रेस तब होगा जब हम बाकायदा किसी से अलहदा से बात करेंगे या एक indemnity बॉन्ड बनाएंगे, एक बॉन्ड्स भी बनते हैं अलहदा से, तो वो एक्सप्रेसली है। इम्प्लाइडली मतलब जो आपके सर्कमस्टांसेस से या कंडक्ट से पता चले उसको हम इम्प्लाइडली कॉन्ट्रैक्ट्स कहते हैं। तो यहाँ पर भी इसी तरह से है। और अगर हम यहाँ पर एग्जाम्पल लें इस कॉन्ट्रैक्ट की indemnity के, तो मेन एग्जाम्पल एक इंश्योरेंस कॉन्ट्रैक्ट की भी आ जाती है, जो जनरली होता है कि आपने अगर अपनी गाड़ी की, अपने घर की, अपने मोबाइल फ़ोन की किसी की भी इंश्योरेंस करवाई है कि अगर आपको मुस्तकबिल में कोई लॉस होगा तो इंश्योरेंस कंपनी आपको भर कर देगी, तो यहाँ पर जो जो इंश्योरेंस कंपनी है वो इंडेमनीफायर है और आप एक indemnity holder हैं। इसी तरह एक यहीं पर ही हम स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी होता है। तो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी में जो प्रिंसिपल होता है वो और उसके एजेंट के दरमियान भी एक contract of indemnity होता है, क्योंकि जो एजेंट है वो प्रिंसिपल की अथॉरिटी में तमाम काम कर रहा होता है, लेकिन अगर उस एजेंट को प्रिंसिपल की अथॉरिटी में रहते रहते ही कोई ना कोई डैमेजेस पे करने पड़ जाएं उस काम को पूरा करने में, जैसे कि कोई भी जो प्रिंसिपल है कोई काम एजेंट को देता है कि आपको ये करना है, उस काम को करने में उसे एक्स्ट्रा कोई भी अपनी तरफ से प्राइवेटली कुछ पैसे देने पड़ जाएं तो वो यहाँ पर कौन उसे इंडेमनीफाई करेगा, वो यहाँ पर राइट रखता है, वो indemnity holder वहाँ कहलाया जाता है और प्रिंसिपल इंडेमनीफायर कि वो उसे इंडेमनीफाई करेगा उस लॉस के लिए। तो जो ये contract of indemnity है इन दो केसेस में भी लग सकता है और वैसे भी बहुत सारी होती हैं। तो यहाँ पर जो इसका सेक्शन 125 है Contract Act 1872 का, वो राइट्स बताता है कि एक indemnity holder के क्या क्या राइट्स होंगे। तो as per section 125 of Contract Act 1872 there are three rights जो किसी भी indemnity holder या इंडेमनीफाइड जिसे हम कहते हैं उनके होंगे। सबसे पहला ये है कि indemnifier will have to pay damages which the indemnity holder will claim in a suit. यहाँ पर indemnity holder के पास ये राइट है कि अगर उसने उसके साथ ये प्रॉमिस किया गया था, indemnity holder ने, इंडेमनीफायर ने उसके साथ ये प्रॉमिस किया था कि अगर आपको इस ये काम करने में अगर किसी भी किस्म के नुकसान हुआ, अब उस नुकसान में ये भी हो सकता है कि आपको कोई कोर्ट केस करना पड़ रहा है, ठीक है, आपको कोई कोर्ट का केस करना पड़ रहा है जिसकी वजह से आपके पास खर्चा आ गया है, तो आप यहाँ पर राइट रखते हैं कि जो इंडेमनिटी फायर था आपके, आप उसे कंपेल कर सकें, उसे कहें कि आप मुझे ये पैसे भर के दो, कि आपने मुझे प्रॉमिस किया था कि अगर मुझे इस काम में कोई भी मसला हुआ और मुझे यहाँ पर सिविल जो है वो एक जो है वो एक लॉ सूट करनी पड़ रही है, तो उसके लिए जो भी आपके पास अखराजात आए होंगे, उसमें जो भी डैमेजेस आए होंगे वो indemnity जो इंडेमनिटी फायर है आपको भर के देगा। सेकेंडली आपके पास ये राइट है एज ए indemnity holder कि आपने जो भी लिटिगेशन करने में उस सूट के, आपको जो भी सूट फाइल करने में, आपको आने जाने में जो भी खर्चे हुए उस सूट से रिलेटेड, वो सब भी आप इंडेमनीफायर को कंपेल भी कर सकते हैं कि उसे पे करे। ये सेकंड आपका राइट है as a indemnity holder. And lastly, if parties agrees to legally compromise the suit, the indemnifier has to pay the compromise amount. यहाँ पर ये बात की जा रही है कि अगर indemnity holder ने जिस बंदे के साथ भी वो केस किया था और उस केस में अगर जो थर्ड पार्टी थी उससे कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया है और उस कॉम्प्रोमाइज़ करने के भी अगर उसे कोई पैसे देने पड़े, ठीक है, तो यहाँ पर इंडेमनीफायर के पास ये भी ऑब्लिगेशन है कि indemnity holder उसे यहाँ पर कंपेल कर सकता है कि जो भी कॉम्प्रोमाइज़ अमाउंट उसने पे किया है थर्ड पार्टी को, वो यहाँ पर पे करे, ठीक है। तो मतलब कि जो ये राइट्स यहाँ पर 125 में indemnity holder को दिए गए हैं, ये सब एज अ सिविल सूट किया गया है कि अगर उसे किसी मकसद की वजह से किसी उसी जो भी जिससे भी रिलेटेड उन्होंने प्रॉमिस किया था उसकी वजह से उसे कोई सूट जो है वो लॉ सूट तैयार करना पड़ रहा है या करना पड़ रहा है किसी के लिए भी, तो वो फर्स्टली उससे सारे तमाम जो है डैमेजेस भी कंपेल कर सकता है और साथ साथ अगर उसके लिटिगेशन के लिए जो भी तमाम अखराजात आए वो भी इंडेमनीफायर से कंपेल करके ले सकता है। और लास्टली अगर उसे उसी सिविल सूट में जो भी सूट उसने की थी उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है थर्ड पार्टी से और कॉम्प्रोमाइज़ अमाउंट दे रहा है, तो यहाँ पर इंडेमनीफायर को वो ये भी कंपेल कर सकता है कि जो कॉम्प्रोमाइज़ अमाउंट है वो भी उसे पे करे। तो ये था इंडेमनिटी का कॉन्ट्रैक्ट जो कि Contract Act में सिर्फ 124 और 125 में था। इसके बाद कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी है। तो उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा, और अगर आप लोगों को कोई भी क्यूरी है तो you can ask in the comment box. जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।